दूसरा मैं आपको बताना चाह रही हूँ इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन सेपरेशन के बारे में, और इसी से आप ये मान के चलिए अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन में आप प्रोटीन की बात करें तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपका इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन से ही आता है। उसका रीजन ये है, ये ऐसे प्रोटीन हैं जो क्या करते हैं, कुछ इस तरीके से ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन में ऊपर से नीचे तक अटैच्ड होते हैं, तो ये एज अ रिसेप्टर भी काम करते हैं, ये चैनल का फॉर्मेशन भी कराते हैं, ये कैरियर का भी फॉर्मेशन कराते हैं। तो इनका अगर आप फंक्शनल एस्पेक्ट देखें तो बहुत ज्यादा है, सेल सिग्नलिंग में, सेल रिकॉग्निशन में, सेल एडिशन में। तो अगर आप मोस्टली क्वेश्चंस देखेंगे CSIR में जो पूछे गए हैं वो हैं आपके इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन से। तो जो आपके ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है उनका एग्जाम्पल हो, चाहे उनका फंक्शन हो, उनका सेपरेशन हो, वो सारी की सारी चीजें आपको हमेशा अच्छे से याद रखनी है। और अभी मैं आपको बताऊंगी इससे बहुत सारे रिसर्च बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, केस स्टडी भी पूछी गई है, जो एक एक करके हम अभी के लेक्चर में पढ़ लेंगे। तो जो इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन होते हैं, पहली चीज तो ये है इन्हें इजीली सेपरेट आप नहीं कर सकते। कैसे? अगर आप सोचे कि चलिए भाई हम पीएच को चेंज कर दें, सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन को यहाँ वहां कर दें, तो आपका इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन कभी सेपरेट नहीं होता। जैसे अभी हमने पेरिफेरल की बात करी तो उस मेथड से आप इसको सेपरेट नहीं करते, आप इसको एक्सट्रैक्ट करते हो एक प्रोसीजर से जिसे कहा जाता है डिटर्जेंट सोल्यूबलाइजेशन। डिटर्जेंट मतलब एक ऐसे मॉलिक्यूल है, डिटर्जेंट मॉलिक्यूल, उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। और सोल्यूबलाइजेशन मतलब कि ये प्रोटीन को प्रॉपर सोल्यूबलाइज कर देते हैं, अपने में घोल लेते हैं, अपने में अटैच्ड कर लेते हैं। तो इस प्रोसीजर के थ्रू हम इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन का सेपरेशन करते हैं। ये आपके एम्पीफिलिक या एम्पीपैथिक मॉलिक्यूल है जिनके पास एक हाइड्रोफिलिक हेड है और हाइड्रोफोबिक टेल भी यहाँ पर प्रेजेंट होती है, हाइड्रोफोबिक टेल। अब ये इंटरेक्ट करते हैं जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में लिपिड मॉलिक्यूल है उनके हाइड्रोफिलिक एंड हाइड्रोफोबिक रीजन दोनों से इंटरेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि डिटर्जेंट खुद ऐसे मॉलिक्यूल है जिनके पास दोनों पोर्शन प्रेजेंट है। इसके बाद ये आपके जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में प्रोटीन है उनको इजीली सोल्यूबलाइज कर लेता है। डिटर्जेंट जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के प्रोटीन के चारों तरफ क्या कर लेते हैं, अपने आप को स्टिक कर देते हैं और प्रोटीन आपका प्रेसिपिटेट हो सकता है, हो जाता है।
लेकिन जब भी हम डिटर्जेंट की बात करेंगे तो सेपरेशन के लिए नॉन आयनिक डिटर्जेंट का इस्तेमाल यहाँ पर किया जाता है, जो क्या है, मोस्टली है आपका ट्राइटोन एक्स हंड्रेड। ये एग्जाम्पल आपको थोड़ा याद रखना है, नहीं भी हो याद हो जाएगा। अगेन इसको भी मैंने बहुत अच्छे से फ्लो डायग्राम के फॉर्म में मेंशन करा है। कुछ आयनिक डिटर्जेंट भी होते हैं जैसे एसडीएस। एसडीएस का भी इस्तेमाल प्रोटीन सेपरेशन के लिए किया जाता है, लेकिन इसकी एक लिमिटेशन है, ये प्रोटीन को डीनेचर्ड कर देता है क्योंकि आयनिक है, यहाँ पर कुछ आयन प्रेजेंट है, specially negatively charged ion, positively charged ion यहाँ प्रेजेंट होते हैं, तो उस वजह से आपका जो प्रोटीन है वो डीनेचर्ड हो जाता है, वो नॉन फंक्शनल हो जाता है। तो अगर प्रोटीन को आपको सेपरेट करना है स्पेशली फंक्शनल फॉर्म में, तो आपके जो नॉन आयनिक डिटर्जेंट है स्पेशली ट्राइटोन एक्स हंड्रेड, आप उसका इस्तेमाल यहाँ पर करते हैं। और नॉन आयनिक डिटर्जेंट जो है वो इसको डीनेचर्ड नहीं करते हैं। इसीलिए यही रीजन है कि जो नॉन आयनिक डिटर्जेंट है are the more useful in a solubilisation of integral membrane protein. तो ये तो कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन थी सेपरेशन के बारे में, इनका सेपरेशन कैसे होता है वो पूरी मैकेनिज्म अभी हम पढ़ेंगे। अब थोड़ा सा हम डिटर्जेंट के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि आपको ये चीज तो समझ में आ गई कि जो इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन है, जो हमारे ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है, उनको सेपरेट करने के लिए हमें क्या करना है, उनको हमें सेपरेट करने के लिए डिटर्जेंट का इस्तेमाल करना है। तो थोड़ा डिटर्जेंट के बारे में जानना भी बनता है। एम्पीफिलिक मॉलिक्यूल होते हैं, they can interact with both hydrophilic and hydrophobic region of plasma membrane. अब ये यहाँ पर मैंने फ्लो डायग्राम के थ्रू बताया है कि कितने टाइप के डिटर्जेंट होते हैं। तो डिटर्जेंट आपके नेचुरल हो सकते हैं, सिंथेटिक हो सकते हैं। नेचुरल का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है आपका बाइल सॉल्ट, बाइल जूस, जो आपके लीवर से सिक्रेट होता है। और बेसिकली ये क्या करता है, जो हमारे प्रोटीन, जो हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं, डाइजेशन में हम इसके फंक्शंस के बारे में प्रॉपर पढ़ेंगे। और जो हमारा बाइल सॉल्ट होता है, अगर आप उसका स्ट्रक्चर देखें तो वहां पर एक ग्रुप प्रेजेंट होता है सोडियम डाइऑक्सीकोलेट, ठीक है। तो ये बाइल सॉल्ट है जो नेचुरल डिटर्जेंट की तरह काम करता है। फिर वहीं पर, अ, सिंथेटिक की अगर आप बात करें तो आयनिक हो सकते हैं, नॉन आयनिक हो सकते हैं। आयनिक में भी आपके एनायनिक हो सकते हैं, मतलब नेगेटिवली चार्ज्ड आपके डिटर्जेंट हो सकते हैं। कैटायनिक में आपके पॉजिटिवली चार्ज डिटर्जेंट हो सकते हैं। और अगर आप एनायनिक की बात करें तो सोडियम डोडोसाइल सल्फेट एसडीएस इसका एग्जाम्पल है। तो अगर आपसे ये पूछ भी लिया जाए कि एसडीएस काहे का एग्जाम्पल है, तो वो आपके non ionic, sorry anionic detergent जो है, नेगेटिवली चार्ज डिटर्जेंट है, उसका एग्जाम्पल है।
कैटायनिक डिटर्जेंट में क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड जो है वो आते हैं। वहीं पर नॉन आयनिक में ट्राइटोन एक्स हंड्रेड है एंड बीटा ऑक्टाइल ग्लूकोसाइड। तो जब भी हम इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन सेपरेशन की बात करते हैं तो हम नॉन आयनिक डिटर्जेंट का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें हमारा क्या होगा, जिसमें हमारा ट्राइटोन एक्स हंड्रेड और बीटा ऑक्टाइल ग्लूकोसाइड आएगा, या इन दोनों का ही हमें इस्तेमाल करना है। कई बार बहुत सी स्टडी में हम आयनिक का भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो करते क्या है, प्रोटीन को सेपरेट तो कर देंगे लेकिन जो प्रोटीन है उसको डीनेचर्ड भी कर देते हैं। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि प्रोटीन को डीनेचर्ड करना है, डीनेचर मतलब करना है जो आपके डाइसल्फाइड बॉन्ड है उनको क्लीवेज करना है, तो आप डेफिनेटली एसडीएस का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन यहाँ पर हमें केवल प्रोटीन को सेपरेट करना है, specially in their functional form, तो हम नॉन आयनिक डिटर्जेंट जैसे Triton X hundred and beta octyl glucosidase जो है, ग्लूकोसाइड, उसका इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो डिटर्जेंट के बारे में समझ में आया कितने टाइप के होते हैं विद एग्जाम्पल, और हम क्यों केवल नॉन आयनिक डिटर्जेंट का इस्तेमाल करते हैं। I hope कि ये चीज आपको क्लियर होगी। ये क्लियर होना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर ये समझ में नहीं आएगा तो मैकेनिज्म भी समझ में नहीं आएगी। हाँ, सोडियम ल्यूराइल सल्फेट भी आपका एनायनिक डिटर्जेंट का भी एग्जाम्पल है। जैसे डोडेसाइल है, वहां पर ल्यूराइल ग्रुप जो है वो अटैच्ड हो जाता है। ठीक है, तो अब हम आगे बात कर लेते हैं। अब ये स्ट्रक्चर है तो डरना नहीं है, ये स्ट्रक्चर आपको याद नहीं करना है, मैं बस आपको बता रही हूँ कि कौन सा इसका, क्योंकि डिटर्जेंट कैसे है, एम्पीफिलिक मॉलिक्यूल है, एम्पीपैथिक मॉलिक्यूल है, जिनके पास हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक एंड दोनों है। तो बस मैंने ये आपको दिखाया है कि ये जो आपको लॉन्ग चेन दिख रही है, वैसे देखिए यहाँ पर मैंने काफी सारे एग्जाम्पल मेंशन करे हैं, थ्री एग्जाम्पल, एक दो एसडीएस मेंशन करा है, एसडीएस का एक एग्जाम्पल है आपका, ये है एनायनिक डिटर्जेंट का। तो ये जो आपका एनायनिक डिटर्जेंट है, जो आपका नेगेटिवली चार्ज डिटर्जेंट है, अगेन डिटर्जेंट है, तो इसके पास आपका हाइड्रोफिलिक एंड हाइड्रोफोबिक दोनों साइड होता है। तो ये जो आपको येलो कलर में दिख रहा है, मैंने यहाँ लिख भी दिया है, जो आपको ये येलो कलर में दिख रहा है दैट इज हाइड्रोफोबिक टेल, और ये जो आपका हाइड्रोफोबिक टेल है ये आपकी लॉन्ग कार्बन चेन होती है। क्या होती है? लॉन्ग हाइड्रोकार्बन चेन होती है। वहीं पर ये वाला जो ऑरेंज बॉक्स में आपको दिख रहा है तीनों डायग्राम में, दैट इज आपका हाइड्रोफिलिक एंड। और ये जो हाइड्रोफिलिक है तो ऑब्वियस सी बात है कैसा होना चाहिए? पोलार होना चाहिए, आराम से ये रिएक्ट कर पाए। तो इसमें आपका सल्फर और सोडियम ग्रुप यहाँ पर प्रेजेंट होता है। तो सोडियम डोडोसाइल सल्फेट जो है ये इसका एक आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, याद नहीं करना है पूरा फॉर्मूला, बस मैंने आपको एक स्ट्रक्चर बताया है कि कैसे दिखता है एक चीज। दूसरा जो एग्जांपल है ट्राइटोन एक्स हंड्रेड का है, इसमें अगेन ये पूरा आपको जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये क्या है, हमारा हाइड्रोफिलिक रीजन है जो आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के हाइड्रोफिलिक हेड के साथ इंटरेक्ट करेगा। वहीं पर ये जो येलो में रीजन दिख रहा है again hydrophobic and beta octyl glucoside में फिर आपका ये हाइड्रोफोबिक है एंड हाइड्रोफिलिक है। ट्राइटोन एक्स हंड्रेड जो है वो हम मैक्सिमम यूज करते हैं और यहाँ पर ये जो आपको ब्रैकेट में दिख रहा है C H two, C H two and O, ये nine to ten time repeat होता है। तो ट्राइटोन एक्स हंड्रेड आपका बहुत ही लॉन्ग मॉलिक्यूल है, स्टेबल मॉलिक्यूल है। यही रीजन है कि नॉन आयनिक डिटर्जेंट में भी हम ट्राइटोन एक्स हंड्रेड का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करते हैं compare to beta octyl glucoside, क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर है ये एक स्टेबलाइज स्ट्रक्चर है जिसके पास एक लॉन्ग हाइड्रोफिलिक हेड होता है। ठीक, तो ये तो एक बेसिक स्ट्रक्चर हो गया। अगेन इस स्लाइड में भी वही मैंने आपको स्ट्रक्चर बताया, अगर वहां से ना समझ में आए तो थोड़ा यहां से भी देख सकते हो। सोडियम डाइऑक्सीकोलेट ये आपका क्या है, नेचुरल डिटर्जेंट है। सोडियम डोडोसाइल सल्फेट जो है वो आपका नेगेटिवली या आपका एनायनिक डिटर्जेंट है। वहीं पर ट्राइटोन एक्स हंड्रेड की बात करें, ऑक्टाइल ग्लूकोसाइड की बात करें तो ये आपके कैसे हैं, आपके नॉन आयनिक डिटर्जेंट जो हैं ये होते हैं। और वही चीज इस स्लाइड में भी मैंने स्ट्रक्चर के बारे में मेंशन करी है। जो आपका ब्लू कलर का रीजन आपको दिख रहा है दैट इज हाइड्रोफिलिक, और वहीं पर जो येलो रीजन है दैट इज हाइड्रोफोबिक रीजन. ठीक है, अब डिटर्जेंट के बारे में कुछ और एक दो प्रॉपर्टीज जान लीजिए। एम्पीफिलिक हमने जान लिया, पोलर और नॉन पोलर एंड्स के बारे में जान लिया। इसके अलावा यहाँ एक इंटरेस्टिंग चीज आती है माइसेलीज फॉर्मेशन का। अगर आपको याद हो जब मैं आपको प्लाज्मा मेम्ब्रेन बता रही थी तो मैंने आपको एक चीज बताई थी कि अगर ये कोई एक्वस सोल्यूशन है, यहाँ पर आपने पूरे में वाटर को फिल करा है, ये आपका कोई सॉल्यूशन है, और इस सोल्यूशन में अगर आप एक एक मॉलिक्यूल डाल दे लिपिड का, कुछ इस, अभी मैं लिपिड की बात कर रही हूँ, ठीक है, ध्यान से सुनना जरा। ये आपके क्या है, लिपिड मॉलिक्यूल है। अब अगर आप एक एक करके इनमें लिपिड मॉलिक्यूल को पुट करोगे तो क्या होगा, ये आपके बाई लेयर का फॉर्मेशन कर रहे थे, जो आपकी कैसी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन थी, जहां पर एनर्जी नहीं लग रही थी, जैसे ही आप इसको डाल रहे थे एक्वस सोल्यूशन में तो ये बाई लेयर का फॉर्मेशन कर ले रहा था due to the presence of hydrophilic and hydrophobic region of lipid molecule. तो ये क्या बना रहा था, बाई लेयर का फॉर्मेशन कर रहा था। लेकिन डिटर्जेंट के केस में ऐसा नहीं होता। अगर आप डिटर्जेंट का मॉलिक्यूल भी आपका ऐसा ही मॉलिक्यूल है जिसके पास एक हाइड्रोफिलिक एंड है, एक हाइड्रोफोबिक एंड है, लेकिन ये कभी बाई लेयर का फॉर्मेशन नहीं करता, ये आपके फॉर्मेशन करता है माइसिलीस का। अब ये क्यों माइसिलीस का फॉर्मेशन करता है, क्योंकि अभी जब मैं आपको इसका स्ट्रक्चर बताऊंगी तो ये कॉन शेप्ड होता है, मतलब जो लिपिड है वो ऐसे सीधा ना अटैच्ड होके कुछ इस तरीके से अटैच्ड होता है, कॉन शेप्ड बना लेता है। इसी अटैचमेंट की वजह से ये बाई लेयर ना बनाए, क्योंकि बाई लेयर बनाने के लिए क्या होना चाहिए, एकदम आपको जो जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं वो एकदम इक्वल होने चाहिए, जिससे आप एक gel like thick bilayer bilayer का फॉर्मेशन करें। लेकिन डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल इक्वल साइज के नहीं होते, शेप इनका बहुत इरेगुलर शेप होता है, उस वजह से ये बाई लेयर का फॉर्मेशन ना करके माइसिलीज का जो है फॉर्मेशन करते हैं। बिल्कुल सर्कुलर है, सिंगल लेयर है, वो चीज मैं अभी आपको दिखाऊंगी। और अगर आप यहाँ की पैकेजिंग की बात करें तो हाइड्रोफिलिक जो आपका टेल होता है partially expose to the water, ये भी मैं आपको दिखाऊंगी ये कैसे होता है। ये देखिए, ये एक स्ट्रक्चर है, एक माइसली का स्ट्रक्चर है जो आपके डिटर्जेंट ने बनाया है। तो सबसे पहले अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखें, ये ये आपका क्या है, हाइड्रोफिलिक हेड है, ये यहाँ भी मेंशन है, ये आपका हाइड्रोफिलिक हेड है। और ये हल्का सा देखिए ऐसे कॉन शेप इसने बनाया है, लाइक that, जो आपका हाइड्रोफोबिक टेल है। इसी वजह से यहाँ प्रॉपर पैकेजिंग नहीं हो पाती, तो बाइलेयर नहीं बना था। और ये अगर माइसिलीज का भी फॉर्मेशन करता है तो यहाँ पर आपकी वेल डेवलप्ड माइसिलीज का फॉर्मेशन नहीं होता। यहाँ पर ऐसी माइसिलीज का फॉर्मेशन होता है जहां पर ये देख रहे हैं आप, हाइड्रोफोबिक टेल जो है वो लिटिल बिट एक्सपोज होती है टू द वाटर मॉलिक्यूल। ये चीज आपको बताने का रीजन बस इतना है कि डिटर्जेंट की माइसिलीज में और जो आपकी लिपिड मॉलिक्यूल की माइसिलीज जो हमने फर्स्ट क्लास में पढ़ा था उसमें डिफरेंस होता है, आप कंफ्यूज ना हो, इसीलिए मैंने आपको ये लिपिड के बारे में एक्स्ट्रा चीज जो है वो बता दी है।
तो आई होप कि ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। और आपको याद क्या करना रखना है, डिटर्जेंट मॉलिक्यूल बिल्कुल एम्पीपैथिक होते हैं, पोलार एंड नॉन पोलार दोनों एंड्स होते हैं, ये भी आपके माइसेलीज का फॉर्मेशन करते हैं रदर देन बाई लेयर। क्यों? क्योंकि ये कॉन शेप्ड है, इरेगुलर शेप्ड है, साथ ही साथ इनका जो हाइड्रोफोबिक टेल है वो पार्शियली एक्सपोज होता है टूवर्ड्स आपके एक्वस सॉल्यूशन। क्यों? क्योंकि कॉन शेप्ड है, इरेगुलर शेप्ड है, कुछ छोटे मॉलिक्यूल्स है, कुछ बड़े मॉलिक्यूल्स है, तो प्रॉपर सर्कुलर स्ट्रक्चर नहीं होता, लेकिन माइसेलीज जैसा स्ट्रक्चर ये फॉर्म करते हैं। ठीक है, अब देखिए सेपरेशन से पहले एक टर्म आता है जिसे कहा जाता है क्रिटिकल। क्या होता है कि डिटर्जेंट भी ऐसा नहीं है कि आपने केवल एक मॉलिक्यूल डिटर्जेंट, प्रोटीन के सेपरेशन के लिए आपको थोड़ी सी एक कॉन्सेंट्रेशन जो है लिपिड मॉलिक्यूल, डिटर्जेंट मॉलिक्यूल की, वो आपको देनी होगी, तब जाके वो प्रोटीन सेपरेट करता है। तो ट्राइटोन एक्स हंड्रेड के केस में अगर कोई वाटर है जिसका एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर या फिर जो वाटर है जिसमें आप किसी भी सॉल्ट को नहीं डाल रहे हैं और एक टेम्परेचर होगा जो आपका 25 डिग्री सेल्सियस एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, तो वहां पर जो है ट्राइटोन एक्स की कॉन्सेंट्रेशन कितनी होगी, 0.0083 मोल पर लीटर। अगर आपने इस कंडीशन पे, मतलब टेम्परेचर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपका कांस्टेंट है और उस मतलब एक रूम टेम्परेचर पे अगर आपने 0.0083 मोल पर लीटर की कॉन्सेंट्रेशन डिटर्जेंट की डाली है तो जाके आपका प्रोटीन जो है उसका सेपरेशन होगा। और इसी कॉन्सेंट्रेशन को ये जो है आपकी 0.0083 मोल यूनिट याद रखनी है पर लीटर, ट्राइटोन एक्स का एग्जाम्पल है ये। तो ये ट्राइटोन एक्स की क्या होगी, क्रिटिकल माइसिलीज कॉन्सेंट्रेशन। नाम से क्या पता चल रहा है, क्रिटिकल माइसिलीज कॉन्सेंट्रेशन, मतलब ये एक ऐसी कॉन्सेंट्रेशन है जहां पर प्रोटीन का सेपरेशन होगा, प्लस में जो डिटर्जेंट है वो माइसिली का फॉर्मेशन करेंगे। इस चीज को जरा ध्यान से समझो। ट्राइटोन एक्स हंड्रेड की ये एक ऐसी कॉन्सेंट्रेशन है 0.0083 मोल पर लीटर, एक ऐसी कॉन्सेंट्रेशन है जो प्रोटीन को सेपरेट तो कराएगी, प्लस में आपके माइसिलीज का भी फॉर्मेशन कराएगी।
ठीक है, तो इसीलिए इसे कहा गया है क्रिटिकल माइसेली कॉन्सेंट्रेशन। तो होगा क्या, ये आपकी क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है जिसमें कुछ ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन अटैच्ड हैं। अब आप करेंगे क्या कि जो आपकी क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन है उससे थोड़ी सी कॉन्सेंट्रेशन आपको ज्यादा बढ़ानी पड़ेगी, तब जाके आपके यहाँ पे जो है वो माइसेलीज का फॉर्मेशन होगा। अगर डिटर्जेंट की कॉन्सेंट्रेशन आपके क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से कम है तो माइसेलीज का फॉर्मेशन नहीं होता, प्रोटीन डिसॉल्व जरूर हो जाएंगे लेकिन माइसेली का फॉर्मेशन नहीं होगा, मोनोमर का फॉर्मेशन होगा। ये प्रोटीन है और आप देख रहे हैं कि कुछ कुछ डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल जो हैं यहाँ पर अटैच्ड हो गए हैं। तो इस स्लाइड को दिखाने का पर्पस बस ये था कि आप थोड़ा सा क्रिटिकल माइसेली कॉन्सेंट्रेशन जो है उनके बारे में जान लें, और अगर आप क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से कॉन्सेंट्रेशन थोड़ा सा बढ़ाएंगे डिटर्जेंट का तो माइसेलीज का फॉर्मेशन होगा कुछ इस तरीके का। ये आपका पूरा प्रोटीन है, ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन, और चारों तरफ आपके माइसेलीज सिंगल सर्कुलर लेयर का फॉर्मेशन होगा। वहीं पर अगर क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से थोड़ा कम है तो मोनोमर का फॉर्मेशन होगा, ना कि माइसेलीज का फॉर्मेशन होगा। ठीक है, तो अगर ये चीज आपको समझ में आ गई है तो जो मैंने आपको डायग्राम के थ्रू बताया है वही चीज मैंने आपको यहाँ पर बता दी कि जब भी हम सॉल्युबलाइजेशंस की बात करते हैं ऑफ इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन तो हमेशा हमें नॉन आयनिक डिटर्जेंट का इस्तेमाल करना है, क्योंकि प्रोटीन को उसके फंक्शनल फॉर्म में रखना है, हमें उसको डीनेचर्ड नहीं करना है। अब अगर आप ट्राइटोन एक्स हंड्रेड में एक क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशंस की बात करें तो ट्राइटोन एक्स हंड्रेड की एक क्रिटिकल माइसेलीज कॉन्सेंट्रेशन है zero point zero zero eight three mole per litre. अब अगर आप इस कॉन्सेंट्रेशन से ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ाएंगे तो माइसेलीज का फॉर्मेशन होगा, और वहीं पर अगर आप कॉन्सेंट्रेशन को कम कर देंगे तो आपके मोनोमर का फॉर्मेशन होता है, माइसेलीज का फॉर्मेशन नहीं होता। वही चीज मैंने आपकी यहाँ पर जो है वो मेंशन कर दी है। ठीक, अब ये देखिए, अगर आपसे इस तरीके का कोई ग्राफ पूछ लिया जाए, ऑल्दो अभी पूछा नहीं गया है लेकिन कोई भरोसा नहीं है, तो ग्राफिकल क्वेश्चंस को हमें कैसे रिजॉल्व करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। क्वेश्चन अगेन आपके डिटर्जेंट का ही चल रहा है, अभी सेपरेशन पे हम नहीं आए हैं, अभी मैं आपको डिटर्जेंट के बारे में ही बता रही हूँ कि डिटर्जेंट जो है कितने फॉर्म में हो सकता है, माइसिलीज कब बनाएगा, मोनोलेयर कब बनाएगा, तो ये उसी के रिगार्डिंग एक ग्राफ दिख रहा है। पहला क्या है, लो कंसंट्रेशन। अगर आप क्रिटिकल कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन अगर आप करते हैं डिटर्जेंट की तो क्या बनेगा, मोनोमर का फॉर्मेशन होगा।
वहीं पर अगर आप क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन को इंक्रीज कर दे रहे हैं तो आपकी माइसिलीज का फॉर्मेशन हो जाता है। और यहाँ पर एक चीज और लिखी है that the concentration of detergent of monomer stay constant above the critical micelles concentration। तो इस चीज को आप ग्राफ के थ्रू समझेंगे, ये लाइन क्या कह रही है। तो ये क्या है आपका एक्स एक्सिस है और ये क्या है आपका वाई एक्सिस है। तो जब भी आप एक्स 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 एक्सिस को हम देखेंगे तो क्या दिया है, डिटर्जेंट कॉन्सेंट्रेशन। और वहीं पर अगर आप वाई एक्सिस की बात करें तो डिटर्जेंट कॉन्सेंट्रेशन इन मोनोमर और माइसिलीज, मतलब ये मोनोमर और माइसिलीज के फॉर्मेशन के बारे में बता रहा है। तो आपने देखा कि इनिशियली इस तरफ जो है वो कॉन्सेंट्रेशन आप बढ़ा रहे हैं डिटर्जेंट की, तो यहाँ पर जब कॉन्सेंट्रेशन कम थी, ये जो रेड लाइन आपको दिख रही है, तो जैसे जैसे ये देखिए कम थी तो यहाँ तक आपका जो है मोनोमर का फॉर्मेशन हुआ, क्योंकि ये जो है ये आपकी क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा रही है लाइक that. तो जब क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से कम था तो उसने क्या बनाया, मोनोमर। लेकिन जैसे ही ये जो लाइन है ये माइसिली के लिए है और ये जो येलो लाइन आपको दिख रही है ये मोनोमर को रिप्रेजेंट कर रही है। तो ऑब्वियस सी बात है ये लाइन किस तरीके का ग्राफ बनाएगी कि क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से अगर कॉन्सेंट्रेशन कम है तो मोनो का फॉर्मेशन होगा, मोनोमर का। लेकिन जैसे ही आप कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाएंगे तो ये देखिए ये वाला ग्राफ इंक्रीज हुआ, मतलब ये जो माइसिलीज हैं उनका फॉर्मेशन हुआ, तो माइसिलीज का फॉर्मेशन हुआ। तो यहाँ पर माइसिलीज का फॉर्मेशन बिल्कुल नहीं था, लेकिन जैसे ही क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से आपने इस तरफ बढ़ाया तो माइसिलीज का फॉर्मेशन बढ़ा। At the same time monomer का फॉर्मेशन केवल और केवल आपकी क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से कम कॉन्सेंट्रेशन पे हो रहा था, इसीलिए जैसे ही आपने कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाया तो मोनोमर जो है वो स्टेबलाइज हो गए। मोनोमर का फॉर्मेशन डिक्रीज नहीं हुआ, मोनोमर केवल स्टेबलाइज हो गए, मतलब अब मोनोमर का फॉर्मेशन नहीं होगा, बस वो स्टेबलाइज हो जाएंगे। दस बने रह गए, क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन के पहले अगर टेन मोनोमर बने थे तो टेन ही बने रह गए, that stabilise हो गए। लेकिन माइसिलीज क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन से पहले बिल्कुल भी नहीं बने थे और जैसे ही उसने क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन को क्रॉस किया तो ये सडन इंक्रीज हो गए। बिल्कुल शॉर्ट में ये भी कि डिटर्जेंट अगर लो कॉन्सेंट्रेशन पे है मोनोमर, क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन के हाई कॉन्सेंट्रेशन हुई तो माइसिलीज। लेकिन ग्राफ को भी समझना जरूरी होता है, ग्राफ इंटरप्रिटेशन, डेटा इंटरप्रिटेशन करना आना चाहिए, क्योंकि जरूरी नहीं है कि क्वेश्चन इसी तरीका हो जाए, लेकिन अगर आप इस तरीके के ग्राफ को इंटरप्रिटेट करना सीख गए तो इससे रिगार्डिंग अगर कोई दूसरा ग्राफ भी आ रहा है, कोई दूसरा क्वेश्चन भी आ रहा है, तो एटलीस्ट आप उसको समझ पाएंगे।
ठीक है, तो ये तो हमने डिटर्जेंट की बात कर ली। अब हम बात कर ले रहे हैं सॉल्युबलाइजेशन की, या हम किस तरीके से नॉन आयनिक डिटर्जेंट, जो हमारे माइल्ड नॉन आयनिक डिटर्जेंट है, उनके थ्रू सेपरेशन करेंगे इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन का। तो ये क्या है हमारी, ये पूरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है जिसके पास एक इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन है। हमें कुछ नहीं करना है, हमें सिंपली ऐड करना है इसमें डिटर्जेंट। और ये जो रिएक्शन बता रहे हैं ये मोनोमर का है, प्लस में ये माइसिलीज का है, ये दोनों ही हमारी कैसी इरिवर्सिबल, ये दोनों ही हमारी रिवर्सिबल प्रोसेस होती है। रिवर्सिबल कैसे प्रोसेस होती है? अगर डिटर्जेंट का कॉन्सेंट्रेशन आप बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, तो माइसिलीज का फॉर्मेशन होता जाएगा। और अगर डिटर्जेंट का कॉन्सेंट्रेशन कम हो रहा है, एक्वस सोल्यूशन बढ़ रहा है, पानी ज्यादा, ये बिल्कुल वैसा सा है जैसे जब आप कपड़े धुलने के लिए आप डिटर्जेंट पाउडर को घोलते हैं तो होता क्या है कि अगर डिटर्जेंट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, पानी कम है, वाटर की क्वांटिटी कम है, तो ज्यादा से ज्यादा फॉग बनता है। वहीं पर अगर आप वाटर को बहुत ज्यादा इंक्रीज करते हैं, डिटर्जेंट की कॉन्सेंट्रेशन कम होती है तो फॉग नहीं बनता है। तो वैसे ही है, कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होगा माइसिलीज बनेगी, कॉन्सेंट्रेशन कम हुआ ये मोनोमर के फॉर्मेशन में आते हैं, तो ये रिवर्सिबल प्रोसेस होती है। ठीक है, तो पहले हमने क्या किया, सिंपल हमारे पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन था, डिटर्जेंट डाला। अब डिटर्जेंट जैसे ही डाला तो रिएक्शन सबसे पहले क्या होगी, water soluble protein lipid detergent complex का फॉर्मेशन बनेगा। मतलब जो प्रोटीन अभी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से एम्बेडेड था, डिटर्जेंट की जैसे ही जैसे आपने कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाई, तो आपको पता है जब मैं आपको लिपिड मॉलिक्यूल के बारे में बता रही थी तो मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी के बारे में बताया था, रोटेशंस के बारे में बताया था। तो जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के लिपिड है वो कैसे होते हैं, फ्लूइड होते हैं, ये रोटेट करते हैं, ये अपने स्थान या अपनी जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं। तो इनके इसी डायनेमिक एंड फ्लूइड नेचर की वजह से डिटर्जेंट की कॉन्सेंट्रेशन जैसे ही हम हाई करते हैं तो ये रिप्लेस कर देते हैं। क्या करते हैं, जैसे ही आप, इसीलिए अभी हम क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन के बारे में पढ़ रहे थे क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे क्वेश्चन आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि ये हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, यहाँ पर हमारा प्रोटीन जो है वो एम्बेडेड है। अब हमने जब जैसे ही कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाया तो ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये जो बाई लेयर है, ये वाले जो लिपिड मॉलिक्यूल है, ये तो हमारे डायनेमिक है, फ्लेक्सिबल है, रोटेट कर रहे हैं, इनको डिटैच करना बहुत आसान होता है। तो जैसे ही आप हाई कॉन्सेंट्रेशन देते हो ऑफ डिटर्जेंट, तो ये क्या होते हैं, इजीली डिटैच हो जाते हैं और उनकी जगह पे क्या अटैच्ड हो जाएंगे, उनकी जगह पे आपके डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल, क्योंकि ये बिल्कुल लिपिड की तरह है, इनके पास भी हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक दोनों एंड है, तो ये इजीली क्या हो जाएंगे, इनके साथ अटैच्ड हो जाएंगे। तो स्ट्रक्चर में ये पूरा प्रोटीन है, कुछ मॉलिक्यूल आपके डिटर्जेंट के हैं, साथ ही साथ अभी कुछ मॉलिक्यूल यहाँ पर लिपिड के भी अटैच्ड हैं। तो जो कॉम्प्लेक्स बनेगा, कोई बच्चा पूछ रहा था कॉन्सेंट्रेशन का इफेक्ट हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा इसीलिए हो रहा है, अगर आप प्रोटीन के कॉन्टेक्स्ट में पूछ रहे हैं, ठीक। तो ये देखिए water soluble protein detergent complex का यहाँ फॉर्मेशन हुआ। अब दूसरा, साथ ही साथ आपके जो लिपिड मॉलिक्यूल है वो भी आपस में जुड़ गए होंगे, बाई लेयर जैसा कुछ फॉर्मेशन हो गया होगा। तो ये देखिए ये जो लिपिड मॉलिक्यूल थे ये इनने बाई लेयर बनाए, लेकिन माइसिलीज क्या बाई लेयर के फॉर्म में आए? जी नहीं, ये कुछ सर्कुलर सा स्ट्रक्चर बना रहे हैं। तो ये कुछ स्ट्रक्चर जो है आपके सामने बनता है जिसे कहा जाता है सॉल्यूबल लिपिड डिटर्जेंट माइसिलीज, जिन्हें क्या कहा जाता है, सॉल्यूबल लिपिड डिटर्जेंट माइसिलीज। तो एक स्ट्रक्चर आपका ये बना लिपिड के इंसर्शन के बाद, और दूसरा स्ट्रक्चर आपका बाईलेयर और डिटर्जेंट माइसिलीज का बना। और इस तरीके से आपका प्रोटीन जो है उसका प्रेसिपिटेशन हो जाता है। तो I hope कि आपको प्रोटीन प्रेसिपिटेट समझ में आ गया होगा, कुछ नहीं करना रहता है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, नॉन आयनिक आपने डिटर्जेंट लिया, दोनों को मिक्स किया, तो डिटर्जेंट के जो मॉलिक्यूल थे वो आपके मेम्ब्रेन प्रोटीन से एम्बेडेड हो जाए, मेम्ब्रेन प्रोटीन के चारों तरफ आ जाएंगे। साथ ही साथ आपके जो लिपिड मॉलिक्यूल थे प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे प्लस डिटर्जेंट अलग से एक माइसिलीज का स्ट्रक्चर बना लेता है, वो प्रोटीन जो है उसका प्रेसिपिटेशन हो जाता है। अब आप इस एग्जाम्पल के थ्रू समझ जाएंगे। जैसे यहाँ पर क्या है, आपकी लिपिड बाई लेयर है, इसमें काफी सारे आपको ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन दिख रहे होंगे, और जो आपका सोडियम पोटेशियम पंप है ये भी आपका एक ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन होता है जो एज अ ट्रांसपोर्टर काम करता है, एंटीपोर्टर की तरह ये काम करता है। तो मैंने आपसे कहा कि जस्ट इस प्रोटीन को जो है आप सेपरेट करिए, क्योंकि हमें इसका स्ट्रक्चरल और फंक्शन पार्ट स्टडी करना है। तो मैंने आपसे क्या कह दिया कि प्रोटीन को आइसोलेट करना है, लेकिन हमें उसका स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल पार्ट जो है आइडेंटिफाई करना है। तो सबसे पहले आपकी ड्यूटी क्या है कि आप एक ऐसा डिटर्जेंट ले जो कैसा डिटर्जेंट हो, नॉन आयनिक डिटर्जेंट हो, तो आपने बिल्कुल वैसा ही किया, आपने एक नॉन आयनिक डिटर्जेंट लिया, डिटर्जेंट लिया तो ये माइसिलीज का फॉर्मेशन करेगा, प्लस में कुछ डिटर्जेंट के जो रहेंगे वो आपके मोनोमर्स के फॉर्म में होंगे। दोनों को आपने मिक्स किया, आपने जैसे ही मिक्स किया तो दो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स मिलेंगे। एक कॉम्प्लेक्स मिलेगा आपको डिटर्जेंट और प्रोटीन का, जिसे सॉल्यूबलाइज्ड मेम्ब्रेन प्रोटीन कहा जाएगा। सॉल्यूबलाइज्ड मेम्ब्रेन प्रोटीन इसीलिए कहा गया है क्योंकि अब ये डिटर्जेंट के साथ मिल चुके हैं, डिटर्जेंट के साथ सॉल्यूबलाइज हो गए हैं। साथ ही साथ इसमें लिपिड डिटर्जेंट माइसिलीज का भी फॉर्मेशन हो जाएगा। यहाँ पर कोई बाई लेयर का फॉर्मेशन नहीं होगा, माइसिलीज का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो अभी आपने क्या किया कि सिंपली प्लाज्मा मेम्ब्रेन ली, नॉन आयनिक डिटर्जेंट लिया और इस तरीके से आपको प्रोटीन डिटर्जेंट कॉम्प्लेक्स, लेकिन यहाँ पर कुछ कुछ लिपिड मॉलिक्यूल भी है और माइसिलीज मिल गए। अब नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, अब आपको इनको प्रॉपर फंक्शनल फॉर्म में लाना है। तो ये जो स्ट्रक्चर है, अब आप इसमें ऐड करेंगे फॉस्फोलिपिड। अब आप अगेन लिपिड मॉलिक्यूल डालेंगे, लेकिन ये जो लिपिड मॉलिक्यूल रहेंगे ये सिंथेसाइज्ड मॉलिक्यूल रहेंगे। ये देखिए जैसे कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर, ये बिल्कुल प्लाज्मा मेम्ब्रेन के लिपिड मॉलिक्यूल की तरह रहेंगे, लेकिन ये सिंथेसाइज रहेंगे जिन्हें रिसर्चर या साइंटिस्ट ने खुद बनाया है। तो जैसे ही आप उनके साथ मिक्स करेंगे तो यहाँ पर हम क्या सिंथेसिस जो है हमारे फॉस्फोलिपिड, इनकी कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाएंगे। तो जैसे इनकी कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाएंगे तो ये जो हमारे डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल थे ये पूरे रिप्लेस हो जाएंगे, उनकी जगह अटैचमेंट क्या हो जाएगा, लिपिड मॉलिक्यूल्स का, फॉस्फोलिपिड मॉलिक्यूल का। और ये बिल्कुल हमारे नेचुरल फॉस्फोलिपिड की तरह है। तो ये इजीली क्या बना लेंगे, एक सर्कुलर जो आपके लाइपोसोम या सर्कुलर स्ट्रक्चर जो है बाई लेयर का, उसका फॉर्मेशन करेंगे। और अब आपका प्रोटीन जो है वो फुल्ली रेडी है for the structural and functional aspects. तो इस तरीके से हमने क्या किया कि हमने जो सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप था उसका मतलब प्रोटीन को भी आइसोलेट कर दिया, प्लस में सिंथेसाइज फॉस्फोलिपिड जैसे ही डाले तो आपके लाइपोसोम के स्ट्रक्चर का भी फॉर्मेशन हो गया, आपकी फॉस्फोलिपिड वेसिकल्स का भी फॉर्मेशन हो गया। अब ये आपका स्ट्रक्चर पूरा रेडी है। अब आपको स्टडी भी कर सकते हैं आप इसके स्ट्रक्चर की एंड फंक्शंस की दोनों, और डिटर्जेंट भी आपका पूरे तरीके से रिमूव हो गया। चलिए थैंक यू। अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है तो ये एक बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो अब क्या हुआ, हमने ये भी देख लिया कि हम किस तरीके से डिटर्जेंट में इसको सॉल्यूबलाइज कर देते हैं।
अब अगर आपको ये चीज समझ में आ गई है तो मैं जरा आपको एक क्वेश्चन देती हूँ। ये एक केस स्टडी है जो प्रीवियसली पूछा भी गया है। इस केस स्टडी का हमने नाम दिया है रिकॉन्स्टिट्यूशन प्रोसेस। रिकॉन्स्टिट्यूशन मतलब क्या होता है? पुनर्गठन, किसी चीज को दोबारा करना। तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था, इसीलिए मैं इसको करा रही हूँ। ये क्वेश्चन मतलब बहुत एकदम ट्रिकी क्वेश्चन था, लेकिन बहुत सिंपल क्वेश्चन था और CSIR में ना इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं, तो हम वो सॉल्व करते हैं। अब देखिए होगा क्या, हमने पूरा प्रोटीन का स्ट्रक्चर पढ़ लिया, मतलब प्रोटीन का स्ट्रक्चर नहीं, हमने प्रोटीन्स के बारे में पढ़ लिया, trans membrane protein, integral, integral membrane protein, peripheral protein, lipid linked protein, और हमने क्या करा कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में भी पढ़ लिया। अब जब हमने दोनों चीजों के बारे में पढ़ लिया तो अब हम थोड़ा सा ना एक्सपेरिमेंटल फिनोमिना दिखते हैं दोनों के बारे में। तो ये जो प्रोसेस है रिकॉन्स्टिट्यूशन प्रोसेस, इसमें हमें करना क्या है कि जैसे मैंने आपको ये कोई प्रोटीन दिया है, अब आपको पता है ये प्रोटीन स्ट्रक्चर से आपको कैसे दिख रहा है, ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है। ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन क्यों है? क्योंकि इसके पास हाइड्रोफोबिक रीजन भी है और ऊपर क्या है, हाइड्रोफिलिक रीजन भी है। तो जब इसके पास हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक रीजन दोनों है तो मतलब ये ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन है। ये चीज हमें समझ में आ गई। ये एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में भी हमें पता है कि इसके पास भी पोलर रीजन है, मतलब हाइड्रोफिलिक रीजन है, और इसके पास नॉन पोलर रीजन भी है, मतलब हाइड्रोफोबिक रीजन भी यहाँ पर प्रेजेंट है। तो करेंगे क्या कि जैसे हमें इस प्रोटीन को, ये देखिए यहाँ से ये एनिमेशंस के थ्रू यहाँ आया, इसको हमें एम्बेडेड करना है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ। अब दूसरा आप देखिए, दूसरा ये फर्स्ट कंडीशन थी और ये जो है ये है हमारी सेकंड कंडीशन। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसके सी टर्मिनल पर और एंड टर्मिनल पर दोनों ही जगह हाइड्रोफिलिक जो थे वो बहुत ही ज्यादा प्रेजेंट थे। Hydrophilic amino acid N terminal और सी टर्मिनल पे बहुत ज्यादा प्रेजेंट है। तो जब भी अगर आप ये सोचे कि इस प्रोटीन को हम ट्रांसफर कराएं, जैसे ये कोई प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसको जरा स्ट्रक्चर से समझो, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और यहाँ पर साइड में कोई प्रोटीन है, ये कुछ इस तरीके से, ये इसका एन टर्मिनस है और ये जो है इसका सी टर्मिनल है। अब मैं अगर आपसे कहूँ कि जरा रिकॉन्स्टिट्यूशन करा दीजिए, इस प्रोटीन को इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन में एम्बेडेड करा दीजिए, तो जैसे ही आप इसका सी टर्मिनल यहाँ हाइड्रोफोबिक रीजन से आपको क्रॉस करना है तो थोड़ी दिक्कत होगी, क्योंकि ये क्या है, हाइड्रोफिलिक है। जब ये हाइड्रोफिलिक है, जब ये पोलार है, तो ये नॉन पोलैरिटी से थोड़ा सा दूर भागेगा। आप इसको एम्बेडेड तो करा देंगे लेकिन यहाँ पर कुछ आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। सेकंड केस में आपने क्या किया, सी टर्मिनल को स्मॉल कर दिया मतलब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये कोई प्रोटीन और इसका ये सी टर्मिनल जो आपको एम्बेडेड कराना है, ये जो सी टर्मिनल है इसको आपने बहुत छोटा कर दिया। एन एन टर्मिनल कितना भी बड़ा हो इससे हमें कोई मतलब नहीं, क्योंकि भाई हमें सी टर्मिनल साइड से एम्बेडेड कराना है। तो ये जो सेकंड सिचुएशन में क्या होगा, इजीली होगा। ये बात समझ में आ रही है कि मैं क्या कह रही हूँ? कहने का सिंपल सा मतलब ये है कि अगर हाइड्रोफिलिक सीक्वेंस जो है सी टर्मिनल पर बहुत ज्यादा होगा तो इस प्रोटीन को एम्बेडेड करने में प्रॉब्लम होगी, यहाँ पर नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगी, एनर्जी देनी पड़ेगी तब जाके प्रोटीन एम्बेडेड कर जाएगा। वहीं पर दूसरे डायग्राम में हमने सी टर्मिनल को बहुत छोटा रखा है, three to four amino acid sequence ही रखे हैं जो हाइड्रोफिलिक है, तो वो इजीली क्रॉस कर जाएंगे क्योंकि बाकी का तो हाइड्रोफोबिक रीजन ही है। ठीक है, अब ये तो इसकी बात हो गई। अगर इसी को मैं हल्का सा फ्लिप कर दूं, फ्लिप कैसे किया गया है कि जो आपका सी टर्मिनल है ऊपर कर दिया और एन टर्मिनल नीचे कर दिया। बस बात आपको इतनी सी याद रखनी है कि रिकॉन्स्टिट्यूशन में जब भी किसी प्रोटीन को आपको एम्बेडेड करना है तो आपको ये देखना होगा कि वो कितना ज्यादा हाइड्रोफोबिक है। वो जितना ज्यादा हाइड्रोफोबिक होगा उतनी आसानी से अंदर की तरफ आएगा, जितना ज्यादा हाइड्रोफिलिक होगा उसको उतनी ही एनर्जी की जरूरत होगी फॉर द इंसर्शन। तो हमने वो ही करा कि ये देखिए एन टर्मिनल यहाँ पे लार्ज है तो यहाँ हाई एनर्जी की जरूरत होगी, और अगर यहाँ पर हमने एन टर्मिनल जैसे ही कर दिया तो ये एनर्जी जो है वो लो हो गई, और साथ ही साथ रिकॉन्स्टिट्यूशन जो है वो आपका इजीली यहाँ पर हो जाता है। अब आपको जब ये चीज समझ में आ गई तो देखो 2014 में ये क्वेश्चन पूछा गया था और बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, भले ये 2014 में पूछा गया है लेकिन बहुत ट्रिकी क्वेश्चन था और ये क्वेश्चन इजीली सॉल्व भी हो जाता क्योंकि इस क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, जरा इसको पढ़ो और इसका आंसर मुझे बताइए कि क्या इसका आंसर जो है वो सही होगा।
चलिए ठीक है, तो अब शुरू करते हैं। क्वेश्चन क्या है कि you are studying a protein insert itself into a model. एक लाइपोसोम है, कोई स्ट्रक्चर है, चाहे बाइलेयर हो चाहे लाइपोसोम हो, तो वहां पर हमें प्रोटीन इंसर्शन के बारे में पढ़ना है ड्यूरिंग द रिकॉन्स्टिट्यूशन प्रोसेस। यही रिकॉन्स्टिट्यूशन कहलाता है कि एक लाइपोसोम या बाइलेयर का स्ट्रक्चर है जिसमें आप प्रोटीन को इंसर्ट करा रहे हैं, रिकॉन्स्टिट्यूट करा रहे हैं, और प्रोटीन है तो ऑब्वियस सी बात है एन टर्मिनल होगा। इसमें कितना एन टर्मिनल के पास 18 अमाइनो एसिड सीक्वेंस है, स्पेशली हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफिलिक ही होगा। एन टर्मिनल है तो एक्वस फेज की तरफ होगा तो बिल्कुल हाइड्रोफिलिक होगा। वहीं पर क्या है, ये सेगमेंट जो है ये लोकेटेड है आउटसाइड की तरफ, मतलब एन टर्मिनल है जिसके पास हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड है और आपका साइटोसोलिक नॉन साइटोसोलिक फेज की तरफ प्रेजेंट है। दूसरा जो स्ट्रक्चर है वो 19 अमाइनो एसिड का है, हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड्स यहाँ प्रेजेंट है, जो क्या कहला रहा है, जो कहला रहा है आपका ट्रांस मेम्ब्रेन रीजन। यहाँ पर आपका negatively and positively charged amino acid दोनों ही प्रेजेंट है। अब सी टर्मिनल है जो आपके इनसाइड द ल्यूमेन, अगर ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन ईआर की है तो ल्यूमेन हुआ, और प्लेन अगर प्रेजेंट है तो आप साइटोसोलिक साइड भी मान सकते हैं। तो सी टर्मिनल जो है वो प्रेजेंट है आपका अगेन साइटोसोलिक साइड में। तो कहने का मतलब क्या है कि ये कोई प्रोटीन है जिसके पास एन और सी टर्मिनल है और आपको इसे एम्बेडेड कराना है, तो जरा एक फेवरेबल सिचुएशन बताइए इस ऑप्शन से कि कौन सी होगी। तो पहली क्या है, इंक्रीज कर दे number of the negative charged amino acid at the N terminal. अब आप मुझे एक चीज ये बताइए, ये कोई प्लाज्मा मेम्ब्रेन है दोनों तरफ, अब ये कोई आपका प्रोटीन है ऐसे, ये सी टर्मिनल है और ये एन टर्मिनल है। अब क्वेश्चन में उनने पहले ही बताया है कि एन टर्मिनल जो है आपको लोकेट करना है आउटसाइड की तरफ, तो आप इसके सीक्वेंस को, नेगेटिवली चार्ज सीक्वेंस को कम करें या ज्यादा करें, इंसर्शन पे कोई इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि इसको तो बाहर ही रहना है। अगर इसको अंदर करना होता, अगर क्वेश्चन में उनने ये कहा होता कि जो एन टर्मिनल है वो अंदर की तरफ है और अगर आप सीक्वेंस को बढ़ा दें नेगेटिवली चार्ज को, तो फिर उसको एम्बेडेड करने में हाई एनर्जी की जरूरत होगी। लेकिन क्वेश्चन में क्या है कि ये आपके आउटर की तरफ है, तो इसको कम ज्यादा कुछ भी करो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरा क्या है, इंक्रीज अगर कर दें again positive charge at the C terminal, सी टर्मिनल पे अगर आप इंक्रीज कर देते हैं, ये देखिए ये सी टर्मिनल है और अब आपने क्या करा, इंक्रीज कर दिया पॉजिटिव चार्ज अमाइनो एसिड को, यहाँ पे सी टर्मिनल इस तरफ इतना इंक्रीज कर दिया, तो अब तो इसे एम्बेडेड करने के लिए और ज्यादा एनर्जी की जरूरत होगी, आपका जो एनर्जी है वो आपको ज्यादा देना होगा। तो ये सिचुएशन तो रिकॉन्स्टिट्यूशन के लिए बिल्कुल फेवरेबल नहीं है। लेकिन अगर वहीं पर रिमूव कर दें आप पॉजिटिवली चार्ज्ड अमाइनो एसिड्स को एट द सी टर्मिनल, मतलब अभी जो आपका इतना ही पोर्शन था आपने इसको भी रिमूव कर दिया और कुछ इस तरीके का बस इतना स्ट्रक्चर बना एट द, ये एन टर्मिनल है, ये सी टर्मिनल है, तो अब यहाँ पर हाइड्रोफोबिक ज्यादा है तो आप इजीली इसको एम्बेडेड कर सकते हैं, इजीली आप इसको इंसर्ट कर सकते हैं। तो जो ऑप्शन सी है वो करेक्ट है। डी में क्या है, increase the length of hydrophobic segment. अगर आप हाइड्रोफोबिक की लेंथ को भले ही इंक्रीज कर दें, ये लेंथ अभी आपका इतना था, ये एन टर्मिनल है, इसको अगर आप इंक्रीज कर दे रहे हैं लेकिन सी टर्मिनल को भी लंबा रख रहे हैं, तो प्रॉब्लम तो हमारे सी और एन टर्मिनल में, स्पेशली सी टर्मिनल में ही जा रही है ना। हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस को कम ज्यादा करोगे तो प्रोटीन का लेंथ बढ़ जाएगा, हाइड्रोफोबिसिटी ऊपर से नीचे आ जाएगी, लेकिन पहले तो हमें एम्बेडेड इसी को करना है ना, सेगमेंट को बढ़ाने घटाने से ऐसा तो नहीं होगा कि सी टर्मिनल को एम्बेडेड नहीं करेंगे, वो तो हमारा टर्मिनल पार्ट है। जैसे ही हमें प्रोटीन को करना है तो सबसे पहले तो हमारा सी टर्मिनल ही जाएगा, टर्मिनस ही जाएगा। तो जब टर्मिनस जाएगा तो टर्मिनस जैसे ही एंटर होगा तो सबसे ज्यादा यहीं पे दिक्कत हो रही है ना, पोलैरिटी पे दिक्कत हो रही है, इसीलिए जो ऑप्शन सी है वो एकदम करेक्ट आंसर है। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट नहीं होगा क्योंकि ये रिकॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में पढ़ा रहा है, ये प्रोटीन इंसर्शन के बारे में बता रहा है कि किसी भी प्रोटीन को जो है इंसर्ट करने के लिए बेस्ट फेवरेबल सिचुएशन क्या है। तो उसमें पहले ही बता दिया कि एन टर्मिनल को बाहर की तरफ रखना है, सी टर्मिनल को अंदर की तरफ रखना है। तो हमें याद रखना है कि सी टर्मिनल पे कम से कम हाइड्रोफिलिक अमाइनो एसिड रहें, अगर हाइड्रोफिलिक अमाइनो एसिड कम होंगे तो उनको इजीली क्रॉस कर देंगे, वहीं पर अगर ज्यादा से ज्यादा हाइड्रोफिलिक अमाइनो एसिड होंगे तो पूरा का पूरा प्रोटीन जो है वो रिफ्लेक्ट करेगा हाइड्रोफोबिक रीजन से। तो अब ये चीज आपको समझ में आ गई होगी और ये एक एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चन था, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था एंड आई होप कि ये पार्ट भी आपको समझ में आ गया। अब अगर मैं क्वेश्चन को थोड़ा फ्लिप कर दूं, अगर मैं आपसे ये कह दूं कि आप इस प्रोटीन को फ्लिप कर दीजिए, मतलब क्वेश्चन में जो यहाँ पर लिखा हुआ था, कहाँ लिखा है कि जो एन टर्मिनल है वो आपका आउटर साइड में ना प्रेजेंट होके इनर साइड में प्रेजेंट है। जरा क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन वही है, बस मैंने ये यहाँ पर एन टर्मिनल कर दिया और ये यहाँ पर सी टर्मिनल कर दिया और कह दिया है कि जो एन टर्मिनल है उसको आपको पहले एम्बेडेड करना है। तो आप क्या करेंगे, आप कुछ नहीं करेंगे, आप बस इतना करेंगे कि ये जो अमाइनो एसिड्स जो एन टर्मिनल पर पॉजिटिवली चार्ज्ड अमाइनो एसिड है उनको क्लिप कर दीजिए जहां सी टर्मिनल था। तो ये टर्मिनस भी आपको अच्छे से याद रखने हैं कि किस टर्मिनल को आप एम्बेडेड कर रहे हैं। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि जो हाइड्रोफोबिक रीजन है वो 20 टू 25 अमाइनो एसिड का होना चाहिए। बिल्कुल वो 20 टू 25 अमाइनो एसिड का होना चाहिए, लेकिन ये एक एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चन है, ये एक प्रॉब्लम है, ये आपका थियोरेटिकली क्वेश्चन नहीं है, ये डिजाइन किया गया क्वेश्चन है। तो आपको ये वहां नहीं देखना है कि 20 से 25 है, आपसे क्या पूछा जा रहा है, आप लोग कहाँ दिमाग लगा रहे हो। लेकिन अच्छी बात यह है कि याद है बच्चों को, ये बहुत अच्छी बात है कि आपको कम से कम याद है कि नाइनटीन कहाँ होते हैं मैडम, होते तो 20 से 25 है। हाँ जी बिल्कुल 20 से 25 होते हैं, लेकिन ये एक एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चन है, ये एक केस स्टडी है, तो इसीलिए यहाँ पर उन्होंने 19 दे दिया है। इसको आप 20 25 मान लीजिए, वो 40 भी आपको दे सकते हैं, वो 100 भी आपको दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं। हमें बस इतना पता होना चाहिए कि सी टर्मिनस पे कम हाइड्रोफिलिक अमाइनो एसिड प्रेजेंट हो। ठीक है, बिल्कुल एन टर्मिनल को रिमूव कर देंगे। हाँ जी चलिए ठीक है, अगर ये चीज आपको समझ में आ गई, ये स्टडी आपको समझ में आ गई, तो एक जरा दूसरी केस स्टडी भी है, ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग स्टडी थी। इस स्टडी को जो नाम दिया है वो है experimental protocol to determine the length and number of hydrophobic domain. Hydrophobic domain मतलब कि अगेन ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन के बारे में बात हो रही है, तो आप देख रहे हैं कि ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन से कितने सारे एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चंस बनते हैं ना। हमें कोशिश करना है कि बहुत अच्छे से इसको समझें। तो कुछ नहीं है इसमें, बस एक स्टेप बाय प्रोटोकॉल मतलब क्या होता है, एक प्रोसीजर। अगर मैं आपसे कहूं कि ये कोई प्रोटीन है, इसके जरा हाइड्रोफोबिक डोमेन के बारे में मुझे बताइए कि कितने हाइड्रोफोबिक डोमेन यहाँ पर प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो बस वही चीज हमें आइडेंटिफाई करनी है कि कितने हाइड्रोफोबिक डोमेन प्रेजेंट होंगे, तो उसके लिए क्या एक प्रोटोकॉल होगा। तो जैसे मैंने आपको ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन दे दी, इसके पास एक इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन है, ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है, और कहा है कि जरा बताइए इसमें कितना हाइड्रोफोबिक डोमेन होगा।
तो सबसे पहले हमें क्या पता करना होगा, सबसे पहले हमारा काम ये होगा कि हम आइडेंटिफाई करें कि प्लाज्मा में, क्योंकि ये सारी चीजें आपको इतनी आसानी से न्यू डाइस से नहीं दिखती। अगर आप ये सोचे कि प्रोटीन को आप अपने हाथ में रखें और उसको आइडेंटिफाई करने, तो नहीं, आपके लिए टैग करना पड़ता है, फ्लोरोसेंस टैग करना पड़ता है। तो जो मैंने आपको वो फ्लोरोसेंस टैगिंग या लेबलिंग बताया था हाइड्रोफोबिक टैग के बारे में, बिल्कुल यहाँ पर ऐसा ही एक टैग बनेगा जो बना रहता है आपके हाइड्रोफोबिक रीजन को टैग करने के लिए। इस प्रोब का नाम है DAF, मतलब कि डाई अमीनो फ्लोरीन। अब इसकी जगह कुछ भी लिखा हो, उसमें बस ये लिखा है कि ये एक हाइड्रोफोबिक एड है, दैट्स इट। ज्यादा नाम याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चंस में बहुत वेरिएशंस होते हैं। तो सबसे पहले हमारा काम क्या है कि ये जो हमारा हाइड्रोफोबिक टैग है, बाय डिफॉल्ट इसका नाम है डाई एमिनोफ्लोरीन, इसको सबसे पहले हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ मिक्स करें। जैसे ही हम मिक्स करेंगे तो होगा क्या कि ये हाइड्रोफोबिक रीजन ऑफ प्रोटीन से अटैच्ड होगा, क्योंकि इस टैग को हमने ऐसा डिजाइन करा है कि ये अमाइनो एसिड्स के हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड पे जाके इंसर्ट हो। क्योंकि आप ये भी कह सकते हैं कि भाई प्लाज्मा मेम्ब्रेन में भी तो हाइड्रोफोबिक रीजन है, लेकिन ये जो टैग है, ये जो हाइड्रोफोबिक टैग है, ये हाईली स्पेशलाइज्ड होते हैं और ये जो है आपके अटैच्ड हो जाते हैं किस रीजन से, ये अटैच्ड हो जाते हैं आपके hydrophobic region of amino acid से। जैसे ही अटैच्ड होंगे फिर हम इसको करेंगे क्या, डिटर्जेंट के थ्रू सॉल्यूबलाइज। तो बिल्कुल क्योंकि इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन है तो हमने डिटर्जेंट डाला। जैसे ही हमने डिटर्जेंट डाला तो होगा क्या, ये टैग और ये जो इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन है ये हमारा सॉल्यूबलाइज हो जाएगा। तो कॉम्प्लेक्स क्या बनाएगा, water soluble protein probe detergent complex. इसमें प्रोटीन भी है, इसमें टैग भी है और इसमें डिटर्जेंट भी है। तो ये आपका टैग बनाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम डाइजेस्ट कर देंगे, क्योंकि क्वेश्चन में क्या बोला गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है हाइड्रोफोबिक डोमेन को हमें काउंट करना है, लेंथ देखनी है कितने अमाइनो एसिड प्रेजेंट हैं। तो हाइड्रोफिलिक रीजन, ये जो रीजन है इसको तो क्लीव करना पड़ेगा। जब इसको क्लीव करना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे, डाइजेस्टिव एंजाइम के थ्रू इसको कर देंगे क्लीव। तो दोनों जो हमारे सी और एन टर्मिनल है वो रिमूव हो जाएंगे। अब हमारे पास क्या बचेगा, protein probe detergent complex with only hydrophobic region.
और फिर उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको इसको रन कर देते हैं आप एस डी एस पेज पे। तो यहाँ पर मॉलिक्यूलर बेसिस पे जब आप जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पढ़ेंगे टेक्निक में, तो क्या होता है कि सेपरेशन होता है on the basis of molecular weight. तो जो आपका प्रोटीन है, फॉर एग्जांपल एक ही हाइड्रोफोबिक रीजन है, आपको कुछ यहाँ पे बैंड मिला, तो डिपेंड करता है ये कितनों किल, कितने किलो डाल्टन का है, तो उस बेसिस पे जैसे हमें एक अमाइनो एसिड का वेट पता है कि वन वन टेन डाल्टन होता है, तो हमारा जितना प्रोटीन का वेट होगा तो उस हिसाब से हम काउंट कर लेंगे कि अच्छा इतनी अमाइनो एसिड्स इसमें प्रेजेंट है। अगर हमें पता चला कि 20 टू 25 अमाइनो एसिड प्रेजेंट है, मतलब एक ही हाइड्रोफोबिक डोमेन होगा। वहीं पर अगर हमें पता चला कि अच्छा 50 अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट हैं, तो कितना 2 हाइड्रोफोबिक डोमेन हुआ। तो इस तरीके से फिर हम इसको काउंट कर लेते हैं। तो कुछ नहीं करना रहता, प्रोटीन को सबसे पहले टैग कराना है हाइड्रोफोबिक से, फिर उसके बाद डिटर्जेंट में सॉल्यूबलाइज कराना है, पूरा प्रोटीन बन जाएगा। फिर एन और सी टर्मिनल को कर दीजिए क्लीव, जैसे ही एन सी टर्मिनल क्लीव होगा तो आपके पास केवल हाइड्रोफोबिक रीजन है। अब आप इसको क्या कर सकते हैं, अब आप इसको कर देंगे रन, तो on the basis of molecular weight ये सेपरेट हो जाएगा, आप इसको काउंट कर देंगे। ठीक है, तो अब ये क्वेश्चन ही अगेन 2014 में ही आपसे पूछा गया था, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जो अभी मैंने आपको एक्सपेरिमेंट बताया है तो वो यहाँ पर क्या है, हमारा di amino, di amino fluorine tag है, इसकी जगह कुछ भी हो सकता है, लेकिन उन्होंने पहले ही बताया कि ये एक हाइड्रोफोबिक टैग है, तो हाइड्रोफोबिक टैग है मतलब हाइड्रोफोबिक रीजन पे अटैच्ड होगा। तो जरा फटाफट इसका आंसर बता दीजिए, क्या होगा इसका आंसर। चलिए ठीक है, तो क्वेश्चन में कुछ नहीं, एक टैग है जिसको अटैच्ड किया है, और अगेन हमें क्या देखना है कि हमें देखना है कि भाई कितने हाइड्रोफोबिक डोमेन प्रेजेंट होंगे। जरा इस एक्सपेरिमेंटल प्रोटोकॉल को आप सीक्वेंस वाइज लगा दीजिए। तो ऑप्शन में सबसे पहले क्या है कि जो इंटैक्ट मेम्ब्रेन प्रोटीन है was allowed to interact with बिल्कुल हाइड्रोफोबिक रीजन, और उसके बाद ये कह रहे हैं कि हम मेजर कर लेंगे। कैसे मेजर करेंगे कुछ नहीं बताया है, तो चलो नेक्स्ट स्टेटमेंट पर जाएंगे।
इसमें क्या है कि सबसे पहले जो आपका मेम्ब्रेन रहेगा उसमें जो आपका प्रोटीन है उसके साथ हाइड्रोफोबिक डोमेन जो है उसको अटैच्ड कराएंगे, और फिर ये कह रहे हैं कि अटैचमेंट के बाद ही हमने सीधा लाइज करा दिया। तो क्या बात है कि भाई प्लाज्मा मेम्ब्रेन में प्रोटीन तो है, आपने अटैच कराया, लेकिन एन और सी टर्मिनल पे कट पहले कर दिया। तो जब आप उसको रन करेंगे तो उसके साथ पूरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, उसमें केवल हाइड्रोफोबिक रीजन नहीं, हाइड्रोफोबिक रीजन ऑफ प्रोटीन प्लस में जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ अटैच्ड है, क्योंकि यहाँ पर आपने डिटर्जेंट का जो है इस्तेमाल नहीं किया है तो पूरा का पूरा रन होगा, तो आप एग्जैक्ट वो हाइड्रोफोबिक पोर्शन ऑफ प्रोटीन नहीं बता पाएंगे। थर्ड स्टेटमेंट में क्या कह रहा है कि सबसे पहले आप प्रोब के साथ इंटरेक्ट कराएंगे, उसके बाद सोल्यूबलाइज कराएंगे बिल्कुल आपके डिटर्जेंट के साथ। तो प्रोब के साथ इंटरेक्शन हो गया, आपको लोकेशन आइडेंटिफाई कर लिया, अच्छा यहाँ प्रेजेंट है। डिटर्जेंट के साथ आपने क्या करा, सोल्यूबलाइज करा दिया, तो आपके पास प्रोब बचा और फिर आपका हाइड्रोफोबिक रीजन, और उसके बाद आपने प्रोटियोजेस इस्तेमाल किए जिससे एन एंड सी टर्मिनल को भी रिमूव किया। अब आपके पास केवल हाइड्रोफोबिक रीजन ऑफ प्रोटीन है, फिर आपने एस डी एस पे इसको क्या कर दिया, रन कर दिया। तो ऑप्शन सी एकदम करेक्ट है। ऑप्शन डी में अगेन इंटरेक्ट तो करा दिया और फिर प्रोटियोलाइसिस कराया और एस डी एस, लेकिन सॉल्यूबलाइज नहीं कराया है, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ स्टिल अटैच रहेगा। तो जब आप सेपरेट करेंगे तो आपके लिपिड्स का भी जो रहेगा और जो दूसरे आपके प्रोटीन्स हैं वो भी रहेंगे। तो हमें करना क्या है, केवल हमें हाइड्रोफोबिक निकालना है, तो ज़रूरी है सबसे पहले आइडेंटिफाई करें, फिर उसको बाहर निकालें, एन एंड सी टर्मिनल को क्लीव किया जाए, फिर उसके बाद फाइनली एस डी एस में रन किया जाए। तो ये जो है ये एक परफेक्ट प्रोटोकॉल है, step by step for the detection of length and number of hydrophobic domain of any integral और ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन।